Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि जिन स्टूडेंट्स को mbbs नहीं मिल पाता है, यानी कि उनके Marks कम रहते हैं और government mbbs नहीं मिल पाता और उनके पास इतने पैसे नहीं होते हैं कि वो private से mbbs करें, तो उनको BDS, ayush, veterinary, BSc nursing, इन तीनों course में सबसे पहले किसको चूज करना चाहिए, कौन सा course बेटर है, कौन से course में पहले admission लेना चाहिए, इस विषय पर हम चर्चा करेंगे। तो मैं आपको बता दूँ कि देखो, हमने यहाँ इसको मैंने चार ग्रुप में बांटा है। चार ग्रुप का मतलब यह है कि हम इसमें कंडीशन देखेंगे कि कौन सी कंडीशन में किस स्टूडेंट को कौन से course में admission लेना चाहिए। इसके बाद इनमें हम सबको पता है कि जो mbbs course है वो सर्वोपरि है, यानी कि जहाँ तक संभव हो mbbs अगर आप ले सकते हैं कैसे भी अफोर्ड्स करके, तो ये course लेना चाहिए। इस बात को आप भी जानते हैं, हम सब जानते हैं इस बात। अभी कॉमनली इंडिया में क्या होता है कि जिन स्टूडेंट्स को ज्यादातर ये देखने में आया है और एवरेज ये रहता है कि जिन स्टूडेंट को mbbs नहीं मिल पाता है वो पहले bds में admission लेते हैं mbbs के बाद। mbbs नहीं मिलता है तो वो bds में admission लेते हैं और किसी किसी कैंडिडेट्स को bds में भी admission नहीं मिलता है तो उसके बाद में वो वेटनरी चूज करते हैं, इसके बाद ayush चूज करते हैं और लास्ट में बीएससी नर्सिंग course चूज करते हैं। ये सबसे लास्ट में है। तो जो हमारे प्रेफरेंस हैं उनमें सब में बीएससी नर्सिंग सबसे लास्ट में है। ये सबसे लास्ट में इसलिए रखा है मैंने क्योंकि स्टूडेंट भी इसको लास्ट में चूज करते हैं और ये जो course है, ये course करने से पहले आप डॉक्टर नाम से पहले आप डॉक्टर लगा सकते हैं, लेकिन बीएससी नर्सिंग करने से आप नाम से पहले डॉक्टर नहीं लगा सकते हैं, इसलिए मैंने इन कोर्सेज को पहले चूज किया है इसमें। अब जो कॉमनली ट्रेंड है इंडिया में, वो पहले स्टूडेंट mbbs लेते हैं, bds लेते हैं, वेटनरी course चूज करते हैं और फिर ayush चूज करते हैं। लेकिन अभी कुछ सालों से वेटनरी से पहले कैंडिडेट ayush को प्रेफरेंस देने लग गए यहाँ पर। अभी ये दो तीन सालों में ayush से, वेटनरी से पहले ayush को प्रेफरेंस देने लगे। अब मैं आपको बताऊँ कि इनमें से आपको कौन सा course लेना चाहिए, कौन सा course बेटर रहेगा तो mbbs नहीं मिलने पर। तो मैं आपको यहाँ पर कंडीशंस बताऊँगा। देखो, ये जो तीनों course हैं, bds है, वेटनरी है, ayush है, ये तीनों course सिमिलर course हैं, अपने आप में तीनों ये समानता रखते हैं। हम यहाँ ये नहीं कह सकते कि bds खराब है, वेटनरी अच्छा है, वेटनरी खराब है, bds अच्छा है, ayush खराब है, bds अच्छा है। ये तीनों सिमिलर course हैं, इनमें ये नहीं कह सकते कि एक अच्छा है या दूसरा बुरा है, तीनों सिमिलर course हैं। और mbbs में इतने सारे जॉब हैं, वो इतने सारे जॉब इन तीनों कोर्सेज में नहीं है। मेरा कहने का मतलब यह है कि तीनों में जो government वैकेंसीज निकलती हैं हर एक स्टेट में, वो बहुत ही कम निकलती हैं।
ये course में इस बार आपको admission लेने से फायदा ये होता है कि साथ साथ आप नीट की तैयारी करके, साथ साथ नीट की तैयारी करके इसके बाद अगले साल आप mbbs में admission ले सकते हैं। आप एक मतलब अपने आप को सिक्योर कर सकते हैं कि अगली बार अगर हमारा mbbs में admission नहीं हुआ तो ये course तो हमारे पास है ही। ये course भी खराब नहीं है, ये तीनों course भी अच्छे हैं, इनमें भी आप अपना अच्छा करियर बना सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप इन कोर्सेज के दौरान कितनी मेहनत करते हैं, कितनी सिखलाई करते हैं। इन तीनों कोर्सेज में आगे आप पीजी कर सकते हैं, रिसर्च प्रोग्राम कर सकते हैं, आगे आप काफी सारे सुपर स्पेशलिटी course कर सकते हैं। तो ये तीनों ही सिमिलर course है, इनमें कोई अच्छा है कोई खराब ऐसा हम नहीं कह सकते, लेकिन ये आपको अपनी कंडीशन के अकॉर्डिंग लेना है। अब कंडीशन क्या रहेगी? कंडीशन ये है कि अगर किसी कैंडिडेट्स को mbbs नहीं मिलता है और उसके स्टेट में government bds मिलता है, उसके स्टेट में उसको आसानी से government bds मिल रहा है, हालाँकि ये भी उसको आसानी से मिल रहे हैं, लेकिन पहले उसको government bds अगर मिल रहा है तो उसको प्रेफरेंस देना चाहिए अपने स्टेट में अच्छी कॉलेज के लिए, अच्छी डेंटल कॉलेज के लिए। उसके बाद में अगर मान लो अपने स्टेट की नहीं मिल रही है उसको, फिर देखें अपने स्टेट का अगर उसको वेटनरी मिल रहा है वेटनरी चूज करें, और अपने स्टेट का ayush मिल रहा है ayush चूज करें। ये हो गई इन तीन की कंडीशन। ये तब चूज कर लें इसका प्रेफरेंस जब आपको अपने स्टेट में government कॉलेज मिल रहा हो उस कंडीशन में। बाकी सभी की कंडीशन अलग-अलग होती है। किसी की इच्छा होती है bds करने की, उसमें उसका इंटरेस्ट रहता है, वेटनरी की किसी की इच्छा। मैं आपको यहाँ पर एक चीज जरूर बता दूँ, आपका जिस course के लिए मन है वही course करें आप। अगर आपका वेटनरी में जाने की इच्छा है तो आप ये नहीं सोचें कि ayush अच्छा होगा, ayush में अच्छी जॉब होगी, मेरे को वेटनरी नहीं, नहीं, आपका जहाँ मन करता है, आपकी जहाँ इच्छा है, क्योंकि आप जब बाद में admission ले लेंगे तो उसके बाद आपको पछतावा होगा। आपका मन था वेटनरी course करने का, आपने ले लिया ayush, तो आप वेटनरी course करते समय आपको ये पछतावा रहेगा कि काश मैं ayush ले लेता, उसमें कितने सारे स्कोप होते, bds ले लेता, उसमें सारे कितने सारे स्कोप होते। तो जो आपका मन है वही आपको लेना है। लेकिन अगर आपको अपने स्टेट में पहले government bds मिल रहा है उसको प्रेफरेंस दें, फिर वेटनरी को प्रेफरेंस दें government, और फिर ayush को प्रेफरेंस दें अगर आपके स्टेट में आपको मिल रहा है तो। तो ये तो है पहली कंडीशन। पहली कंडीशन में ज्यादातर स्टूडेंट का जो प्रेफरेंस रहा है प्रीवियस ईयर में इसी प्रकार से रहा है, प्रेफरेंस वन के अकॉर्डिंग। और जो स्टूडेंट जिनको bds अपने स्टेट में मिल रहा है government का, पहले bds फिर वेटनरी फिर ayush. इसके बाद अगर आपको अपने स्टेट में bds और वेटनरी नहीं मिलता है, ayush मिल रहा है तो ayush ले लें, क्योंकि साउथ साइड में कट ऑफ कम रहती है ज्यादातर कोर्सेज के लिए। तो साउथ साइड में जाने से अच्छा है कि आप अपने स्टेट में ayush BDS veterinary course ले लें यहाँ पर। अब मैं आपको यहाँ बता दूँ कि बॉयज और गर्ल्स की कंडीशन में ये जो प्रेफरेंस है वो दोनों ले सकते हैं, लेकिन अगर यहाँ पर गर्ल्स कैंडिडेट्स हैं, यहाँ पर गर्ल्स कैंडिडेट्स हैं, तो वेटनरी से पहले, वेटनरी से पहले आप ये दोनों course चूज करें, ayush और bds, उसके बाद वेटनरी चूज करें। जो फिर मैंने पहले भी बताया है कि इन तीनों कोर्सेज में government वैकेंसियां तो कम हैं, लेकिन तीनों course सिमिलर हैं, तीनों में आप करियर बना सकते हैं, लेकिन जो वेटनरी course है ये बॉयज के लिए ज्यादा कंफर्टेबल है, यानी कि गर्ल्स कैंडिडेट के लिए थोड़ा सा कम यूज करते हैं, कम लाइक करते हैं स्टूडेंट इसको, क्योंकि ये फील्ड का काम है, फील्ड में भागना होता है, फील्ड में एनिमल्स देखने होते हैं, तो ये बॉयज कैंडिडेट के लिए ये course बेटर रहता है इस कंडीशन में। इसके बाद अगर आपको दूर के ही course मिल रहे हैं, ये सारे के सारे दूर के ही मिल रहे हैं, यानी कि अपने स्टेट में नहीं मिल रहे हैं, बाकी अदर स्टेट में course मिल रहे हैं, तो मैं आपको बताऊं कि इस प्रेफरेंस में आप दें तो बेटर रहेगा बॉयज कैंडिडेट के लिए। गर्ल्स के लिए तो दूर के लिए भी ये प्रेफरेंस टू सही रहेगा, लेकिन जो प्रेफरेंस थ्री है वो बॉयज के लिए, अगर mbbs नहीं मिलता है तो वेटनरी लें, अगर उनको दूर का ही मिल रहा है, उसके बाद bds government लें, ayush लें और बीएससी नर्सिंग लें। अभी अभी के टाइम में क्या हो रहा है, थोड़ा सा ayush को ज्यादा प्रेफरेंस दिया जा रहा है वेटनरी की कंडीशन में। तो ayush course अगर आप फील्ड में काम नहीं करना चाहते हैं, भागदौड़ नहीं करना चाहें, तो वेटनरी से पहले आप ayush चूज करें। ayush course भी अच्छा है, इसमें बीएमएस, bhms ये दोनों ही course अच्छे हैं, तो ये आप दोनों course कर सकते हैं, आयुर्वेदा और होम्योपैथी course कर सकते हैं। इसमें government जॉब तो इसमें भी कम होते हैं, लेकिन इसमें आगे आप पीजी करके अपना खुद का हॉस्पिटल स्टेब्लिश कर सकते हैं। कहीं कहीं government, किसी किसी स्टेट में government जॉब भी ठीक है, तो वहां भी आप कर सकते हैं। इसके बाद में अगर ayush नहीं लेना चाहते, आप वेटनरी लेना चाहते हैं, तो वेटनरी में भी आप अपना करियर बना सकते हैं, पीजी कर सकते हैं, अपना खुद का हॉस्पिटल स्टेब्लिश कर सकते हैं, आप फील्ड में काम कर सकते हैं वेटनरी की कंडीशन में। अगर बाद में ये दोनों course नहीं लेना चाहते आप, तो bds भी ले सकते हैं, bds में अपना हॉस्पिटल भी स्टेब्लिश कर सकते हैं और इसके साथ साथ किसी किसी स्टेट में government जॉब भी ठीक है, तो वो भी आप ले सकते हैं। और सभी की कंडीशन में जब आपको ये सारे course नहीं मिलते हैं, इनमें से सारे course नहीं मिलते हैं, तो आप बीएससी नर्सिंग चूज कर सकते हैं। मैं आपको बताऊं, आप चाहे course में किसी में भी admission ले लो, मैं तो ये पहले बता चुका हूं कि तीनों course सिमिलर हैं, आप चाहे किसी भी course में admission ले लो, लेकिन आपके अंदर एक जज्बा होना चाहिए कि मेरे को course में admission लेने के बाद एक तो सिखलाई अच्छी तरह से करना है और आगे अपना फ्यूचर सिक्योर करने के लिए मैं साथ साथ नीट की तैयारी भी मेरे को करनी है। नीट की तैयारी करके अगले साल mbbs में admission लेना है। अगर फिर भी mbbs में भी admission नहीं होता है तो इन कोर्सेज के दौरान आपको अच्छी स्टडी करनी है, इनमें आप अपना अच्छा करियर बना सकते हैं। तो ये जानकारी थी course के बारे में। लास्ट में मैं आपको समराइज करवा देता हूं कि देखो ये तीनों course सिमिलर course हैं, आप अपने कंडीशन को देखते हुए इनमें admission लें। आप अपने कंडीशन मेरे से बेहतर जानते हैं, आप कहाँ admission ले सकते हैं। अगर आपकी इच्छा हो वही course लें, इन तीनों में कोई खराब नहीं है, कोई अच्छा, तीनों सिमिलर course है, इतना खराब भी course नहीं है। जिस course में आपकी इच्छा है, जिस course में आपको सहूलियत होती है तीनों course में, वो course लें। साथ साथ आपको बता देता हूं कि नीट की तैयारी जरूर करें। साथ साथ ये course में admission लेने के बाद आप साथ साथ नीट की तैयारी अवश्य करें, ताकि हो सके आपका अगली बार नीट में सिलेक्शन हो जाए। मैंने ये काफी देखा है, काफी नहीं देखा है, मेरे पास बहुत सारे एग्जाम्पल हैं और हर साल इस प्रकार के एग्जाम्पल आते हैं कि स्टूडेंट इनकी स्टडी करते करते, ये course करते करते अच्छा स्कोर आता है। अभी आप कमेंट्स चेक करके देख सकते हैं, कमेंट्स भी कुछ इस प्रकार से आ रहे हैं कि हमने पिछली बार वेटनरी में admission लिया था, अभी हमारा 628 स्कोर आ रहा है, 618 स्कोर आ रहा है। तो इस प्रकार के कमेंट्स भी काफी आते हैं, तो आप ये कर सकते हैं। इसमें course कोई बुरा नहीं है, course के साथ साथ आपको मेहनत करना जरूरी है और वही मेहनत स्टूडेंट को आगे पहुंचाती है, आगे उसका करियर मेहनत ही बनाती है। तो ये जानकारी थी कि हमें कौन से course में admission लेना चाहिए। अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो इसके बारे में हमारी बुक अवेलेबल है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं अगर आपको रिक्वायरमेंट है तो। तो ये जो तीनों बुक हमने पब्लिश की हैं all india quota के लिए की हैं, जिसमें चॉइस लिस्ट दे रखा है 23 के लिए, बॉन्ड डिटेल्स दे रखी है, 4 साल की प्रीवियस ईयर की Cutoff दे रखी है और प्रोसेस के बारे में बता रखा है किस प्रकार से आपको Counselling करवानी है, first round cut off, second round cut off, category wise cut off दे रखी है। इसके बाद state quota की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल है, सारे स्टेट्स की जानकारी है। इसके साथ ही इसमें ओपन state quota की भी जानकारी है, जिन स्टेट के private medical college में admission लेना चाहते हैं उसके बारे में पूरी जानकारी है, fees की, Cutoff की। तो आप ये देख सकते हैं कि आपके Marks पर इंडिया में कितने Marks पर कहां पर admission हो सकता है, government में हो सकता है, private में हो सकता है, वो सारा आप इस बुक से डिसाइड कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी कोर्सेज के प्रेफरेंस के बारे में। इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकॉन आप जरूर प्रेस करके रखें ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिल सके। तो इस प्रकार की नीट रिलेटेड जानकारियां हम लेके आते रहते हैं। ये वीडियो आपको अगर अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।